ओम संति, ओम संति, ओम संति हम सभी भगवान के बच्चे डड़ संकल्प धारी हैं क्योंकि हमारे पास सी सबसे ज़्यादा मन की शक्ती है मनोबल विल पावर कितना ही नहीं हमारे पास तो परमात्म विल पावर है हम ही यदि दड़ संकल्प धारी नहीं होंगे तो भला और कोन होगा तो अपनी सभी धार्णाव को जीवन में अपनाने के लिए सच्चे मन से दड़ संकल्प रखना है धरत पड़िये, धरम न छोड़िये, ये काहवत है पवितरता हमारा पहला धर्म है कुछ भी हो जाए, on any cost हमें इसको अपनाना ही है और संपुर्णता की और ले चलना है ताकि हमारे powerful vibrations संसार को बहुत सुख दे सकें संसार के अंदकार को समाप्त कर सकें अपने जीवन में कुछ और भी धारनाएं अपना लें कैसे मुझे निर्मोही बना है मुझे व्यर्थ की च्छाओं का त्याग करना है मुझे इस जीवन में कौन संतुष रहना है मुझे मान की कामना से परे चलना है ये बहुत सुन्दर धारनाएं है जो हमारे अलोकिक जीवन का स्रंगार है जो हमें महान बनाती है सेवाओं के फिल्ड में सफल कराती है अन्यथा होने वाला छोटा मोता तक्राव सेवाओं के फिल्ड में विद्म स्वरूप बन जाता है और ऐसी आत्माएं सेवाओं न करके डिस्टर्विस करती हैं उनके निगेटिव वाइब्रेशन्स सेवाओं की सफलता पर बहुत बुरा प्रभाव डालते हैं तो आईए हम सभी अपने से द्रड प्रतिग्या करें हमारी प्यवरीटी जो भगवान के आदेश पर हमने अपनाई है इसे कोई नास नहीं कर सकता और इसके लिए बहुत अच्छी साधनाएं रखें सुमान की साधना मैं पवित्रता का सूरिये हूँ बहुत अच्छा संकल्प है हम से पवित्र किरने गॉल्डन रंग की चारो ओर फैलती है जब हमारी ये प्यवरीटी परसेक्ट हो जाती है तो हमारी ये किरने समपूर रूप से स्वेथ हो जाती हैं सफेद ये हम अभ्यास करते रहें साथ में जिस विशेश अभ्यास की इसमपूर प्यवरीटी के लिए हमको ज़रुरत पड़ती है वो है आत्मिक धरस्टी ये देह कि आकर्षन ही सचमुझ सबसे भयाव है है योगियों के मार्ग पर तन्तु हमें इसाकर्षन से स्वेश को परे करना है इसलिए सभी के मस्तक में चमकती हुई जोती को निहारें साथ में चिंतन रखें ये देहे ये तो बहुत तमो परधान है तमो परधान प्रकरती से बना हुआ है इस देह कि साथ तो हम जनम जनम कहते आए खेल करते आए विकारों का खेल किया लेकिन अब ये खेल पूर्ण हुआ अब हमें अलोकिक रूप धारन करना है अब हमें भगवान की स्रेश्टि च्छाओं पर चलना है ये देह तो कुछ नहीं है जैसे एक किचरे का डब्बा बाहर से सुन्दर सजा दिया गया हो इस देह के अंदर किचरा ही किचरा है केवली सुन्दर ये तो बाहर का है इसलिए हमें अपने जीवन में असली सुन्दर ये धारन करना है और वो है सदगुनों का सुन्दर ये वो है स्रेश्धानाओं का सुन्दर ये इस सुन्दर्ता के आगे जिदे की सुन्दर्ता फ्रीक ही पड़ जाती है तो आगे हम अपनी सैश धार्णाओं के लिए धर्ण संकल्प धारी बने हमारी प्योरिटी संसार के लिए बहुत वड़ा वर्दान सिध्ध होने जा रही है हमारी धार्ना है हमारा धार्ना स्वरूप जीवन हमारे चेहरे फर चमकता हुआ तेज संसार की आत्माओं को मंजिल दिखाएगा तो आज सारा दिन मैं पवित्रता का सुर्य हूँ यद्ध्यास करते हुए सब को आत्मिक दृष्टी से देखते हुए पवित्र वाइब्रेशन्स देते चलेंगे तो हम से निरंत अखंड रूप से चारो और पवित्रता की किरने फैलती रहें ये सुन्दर अभ्यास का आनन आज सारा दिन लेना है तो आप सब को बहुत बहुत थैंक्स ओम चांती